दिल्ली के शराब घोटाले में करीब छह महीने बाद जमानत पर जेल से बाहर आने के बाद आम आदमी पार्टी के नेता और राज्यसभा सांसद sanjay singh ने एक बार फिर केंद्र सरकार पर हमला बोला है। sanjay singh ने आज तक से बात करते हुए कहा कि केजरीवाल को फर्जी मुकदमे में फंसाया जा रहा है। चुने हुए सीएम को गिरफ्तार कर लिया गया, लेकिन उनका गुनाह क्या है ये नहीं बताते हैं। उन्होंने कहा कि केजरीवाल पर लगाए गए सभी आरोप निराधार हैं। किसी बयान से कोई सबूत मेल नहीं खाएगा। sanjay singh से जब शराब घोटाले में फंसे arvind kejriwal से इस्तीफा देने को लेकर सवाल पूछा गया तो उन्होंने बीजेपी नेता अजय मिश्रा टेनी का हवाला देते हुए कहा कि जब किसानों को रौंदा गया था तो अजय मिश्रा टेनी ने इस्तीफा क्यों नहीं दिया था। शराब घोटाले में मनीष सिसोदिया की भूमिका को लेकर पूछे गए सवाल के जवाब में sanjay singh ने कहा कि न मैं जज हूं, न केंद्र सरकार जज है और न ही ईडी जज है। अगर आप एक निष्पक्ष जांच एजेंसी है तो आपने आरोपियों के पहले के छह बयानों को क्यों छिपाया? सातवें बयान को आधार क्यों बनाया? तथ्यों के साथ सबूत देना चाहिए। किसी को बेल नहीं मिलने का ये मतलब नहीं है कि वो व्यक्ति दोषी ही है। उन्होंने ईडी पर निशाना साधते हुए कहा, जो एजेंसी आरोप लगा रही है उससे तो मालूम है न राघव रेड्डी कौन है, मगुंटा रेड्डी कौन है, उसके जरिए बीजेपी को चंदा कैसे चला गया। sanjay singh ने बीजेपी पर सवाल उठाते हुए कहा कि मैं बीजेपी वालों से पूछना चाहता हूं कि एक शराब घोटाले के किंगपिन से पचपन करोड़ रुपए की रिश्वत क्यों ली। sanjay singh ने कहा कि भाजपा की राजनीति और चाल को हम समझते भी हैं और उससे मुकाबला भी हमने खूब किया है। बीजेपी की राजनीति ये है कि जो केजरीवाल दिल्ली में बिजली दे रहे हैं, पानी दे रहे हैं, बच्चों को शिक्षा दे रहे हैं, बुजुर्गों को तीर्थ यात्रा करा रहे हैं, उन्हें फर्जी मुकदमे में गिरफ्तार करो और जेल में डालो।